10 माई 1857 का दिन गर्मी के मौसम का आगमन हो चुका था और सूरज आसमान से आग बरसा रहा था ये आग भारत के वातावन को गर्म कर रही थी लेकिन ऐसी ही एक आग हर भारतिये के दिल में भी धदक रही थी ये एक ऐसी करांती की आग थी जिसने ब्रिटीस हुकोमत की जड़े हिला कर रख दी थी 10 माई को मेरट 56 से अंग्रेजों के खिलाब भड़की विद्रो की जवाला देखते ही देखते पूरे देश भर में फैल गई मेरट जो अंग्रेजों के लिए सबसे सुरक्षित जगे थी वही विद्रो शुरू हुआ अंग्रेजों के जुल्मों का घड़ा भर चुका था और हर हिंदुस्तानी के जहन में बस एक ही खवाब था वो थी आजादी खैर विद्रो की इस ददकती गर्मी को भी अंग्रेज जल्दी ही ठंडा करने में काम्याब रहे और आजादी की ये आखरी किरन ने भी धीमे धीमे दम तोड़ दिया आगे के कहानी तो हर भारती ये पहले से ही जानता है लेकिन सवाल आता है कि 200 साल की गुलामी की ये कहानी आखर शुरू कहां से हुई आखर ऐसा क्या हुआ जो अंग्रेजों ने भारती जमीन पर अपनी नजर गड़ाई आखर वो कैसे भारत पहुँचे और भारत में उनके आने का क्या इरादा रहा दोस्तों इन सवालों का जबाब जानने के लिए इतिहास के पन्नों में थोड़ा और पीछे चलते हैं और गुलामी की दास्तान की शुरुआती जड़ों तक पहुँचते हैं नमस्कार मैं आपका दोस्त सुरे सांचोरी और आप हिस्ट्री टेलिवेजन यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ये कहानी शुरू होती हैं 24 अगस्त 1608 में जब वैपार के एरादे से अंग्रेजों ने सूरत बंदरगास से पहली बार भारती सरजमीन पर अपना कदम रखा तब भारती ये नहीं जानते थे कि ये वैपारी कमपनी पूरे देश को अपनी गुलामी की जंजीर में बांधने के मनसूबे साथ लेकर आई है हालांकि अंग्रेजों ने अपने वैपार को 1609 में स्तापित किया लेकिन भारत में इस्ट इंडिया कमपनी की स्तापना 1600 में ही हो गई थी दक्षिन वा दक्षिन पूर्व एशियाई रास्टों के साथ वैपार करने के लिए 1609 में जॉन वर्स और जॉन वाइट द्वारा बिर्टीस जॉइंट इस्टों कमपनी की स्तापना की थी प्रारम बेस जॉइंट इस्टों कमपनी के शेर धारक बिर्टीश वैपारी और अभी जात वर्ग के लोग ही थे और इस कमपनी का ब्रिटिस सरकार के साथ कोई सीधा संबंद नहीं था लेकिन अंग्रेजों से पहले बाकी कही युरोपिय देश भारत तक पहुंच चुके थे भारत युरोपिय देशों के लिए सबसे परमुक वैपारी केंदर के रूप में सामने आ रहा था जिसके बाद ब्रिटिस सर्स के मन में भी भारत में वैपार करने की ललक जाग उठी कुल साथ वरसों के इंतजार के बाद पहली बार अंग्रेजों को सूरत में कारखाना इस्तापित करने की शाही अनुमती हासिल हो गई जिसके बाद इन्हें ऐसी ही एक और अनुमती विजय नगर सामराजे से भी हासिल हुई जिसके अनुसार ये वैपार के लिए दूसरा कारखाना मदरास में खोल सकते थे वैपार की शुरुआत होने के साथ ही सभी उरोपिय देशों में यहां के मसालों के वैपार पर अपना हक इस्तापित करने के महतो कांग साब बढ़ती चले गई जिसके चलते आगे चलकर इन कंपनियों के बीच कही जंग भी हुई खेर अब तो ये तो हम जान गए कि इस्ट इंडिया कंपनी भारत में कब आई लेकिन सबसे पहले जरूरी सवाल तो ये आता है कि आखिर अंगरेज भारत कैसे आए इसके पीछे आखिर कौन सी पहली चिपी हुई है चलिए थोड़ा पीछे जानते हैं इत्यास गवा हैं कि वेस्टन कंट्रीज में एक समय ऐसा भी आया जब लोग दुनिया को एक्सप्लोर करने के उद्देशे से जहाज लेकर समुंदर में चल पड़ते थे ये वो दोर था जब पूरे विश्व का नकसा बन कर तयार नहीं हुए था इसलिए लोगों में विश्व को खोजने की होड मची हुई थी तब यूरोपिय देशों को इस बात की खबर नहीं थी कि दुनिया के किसी कौने में भारत वर्स भी अस्तितों में है धीरे धीरे यूरोपिय लोगों ने समंदरी यात्राइं शुरू की शुरूआती दोर में लोगों की यात्राइं खजाने को लेकर थी यात्रा करने के लिए यूरोपिय देश जिन जहाजों का इस्तिमाल करते थे उनका दाम काफी ज़्यादा होता था ऐसे में महीनों की महनत के बाद वैजिस राजय या देश में पहुंचते थे वहां से भारी मातरा में खजाना लूटकर यूरोप लेकर आया करते थे और ये खजाना उन लोगों में बांठा जाता था जिन्नोंने जहाज को बनाने में कीमत लगाई होती थी इस तरह से यूरोपिय देशों में खजाने की मातरा बढ़ती जा रही थी यूरूपिय लोग अमीर होते जा रहे थे यूरूपिय देशों को तब तक भारत के बारे में कोई जानकारी नहीं थी भारत तक पहुंचने का सफर सबसे पहले वासकोडी गामा ने तह किया वासकोडी गामा बिटेन के ना होकर बलकि एक पुर्थ गाली थे जिनके पिता पहले से ही नावीक थे ऐसे में वासकोडी गामा ने भी नावीक बनने का फैसला किया साल 1497 में 170 लोगों के साथ मिलकर वासकोडी गामा लिस्बोन पोर्ट से भारत के लिए रवाना हुए और अफरिका के कैप आप गुड हब पार्ट वाले समुदरी रास्ते का इस्तेमाल करते हुए भारत के काली कट छेतर पहुँचे वहां जाकर वह काली कट के राजा जैमरीन से मिले और उनसे भारत के साथ वैपारिक संबंदों की स्तापना को लेकर वारता की ये बातचीत वास्कोडी गामा के लिये उप्योगी नहीं रही ऐसे में वास्कोडी गामा वापस पुर्टगाल लोट गए और सित्तमबर 502 इसवी में वे दोबारा भारत आए इस बार की यातरा में उन्होंने पिछली यातरा से ज़्यादा सफलता प्राप्त की और भारत और पुर्टगाल के वैपारियों के बीच वैपारीक संबंद इस्तापित करने में सफल रहे वासकोडी गमा की सफलता को देखते हुए पुर्टगाल के राजा ने बाकी वैपारियों को भी भारत जाने और वैपार करने के आदेश दिये इसी रहा पर चलते हुए 1502 में पुर्टगाल द्वारा एक कमपनी इस्तापित की गई जिसे पुर्टगई East India Company के नाम से जाना गया इस कमपनी के इस्तापित होते ही कही वैपारी भारत की और आकरसित हुए और वैपार तेजी से बढ़ने लगा कमपनी की सफलता को देखते हुए राजा ने 1505 में एक फ्रेक्टरी की स्थापना की जिसका गवर्नर फ्रांसिसको डी अलमीडा को चुना गया पुर्टगाल के बाद भारत पहुचने वाली अगली कमपनी थी डच इस्ट इंडिया कमपनी जो की नीदरलेंड से भारत पहुची थी ये कमपनी नीदरलेंड से सबसे पहले भारत के मसूली पटनम तट पर पहुचे जिसके बाद इस देश ने भी भारत के साथ वैपारीक संबंद इस्थापित करने की कोशिस की डच कंपनी ने मसुली पटनम पर अपना दबदबा जमाने के बाद सूरत और नागा पटनम पोर्ट पर भी वैपार इस्तापित किया और धीरे धीरे भारत के कही चेतरों में अपनी फैक्टरी इस्तापित की और अपने वैपार को तेजी से भारत के कही तटों तक फैलाया साल 1605 में जब डच कमपनी के वैपार भारत के कही छेतरों में फल फूल रहा था तबी शूरत बंदरगास से भारत में एंट्री लेती है बिर्टीस कमपनी भारत पहुंचने के बाद बिर्टीचर्स को मैसूस हुआ कि दिन बे दिन पूर्टुगाल और डच कमपनीज का भारत के साथ वैपार बढ़ता जा रहा है ऐसे में बिर्टेन को भी भारत के साथ वैपार एक संबंध इस्ताबित करने की कड़ी जरूरत है दोस्तों बारीकियों पर जाये तो जौन मिल्डेन होल जो की बिर्टीसर्स थे वो सन 1599 इस्वी में ही भारत आ गए थे सन 1690 में ही इंगलिस इस्ट इंडिया कमपनी को क्वीन एलिजा बेत द्वारा किये चार्टर से शुरू किया गया था तब ये एक नीची संगठन था जो शेयर जारी करके शुरू किया गया था शुरूआती दोर में बिर्टेन ने भारत में दिल्चस्पी इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि ये देश अमेरिका जैसे बड़े देशों को साथ युद लड़न में वेस्ट था वेस्टन कंट्रीज में अपना दबदबा फैलाते हुए बिर्टेन ने भारत पर अपना राज कायम करने का नहीं सूचा लेकिन दूसरी यूरोपिय कंपनियों का भारत में दबदबा बनते देख बिर्टीचर्स भी भारत के साथ वेपार करने में दिल्चस्पी दिखाने लगे साल 1608 में कंपनी ने अपने प्रदिदिदी कैप्टन विलियम हौकिन्स को जहागीर के दरबार में भेजा ताकि वो सूरत में वेपार करने की इजाज़त पा सके लेकिन जहांगीर ने इस प्रसाव को ठुकरा दिया बाद में 1609 में जहांगीर सूरत में एक कारखाना बनाने के लिए राजी हो गए इस तरह इस्ट इंडिया कंपनी ने 1613 में सूरत में अपना दूसरा कारखाना खोला और 1616 में मसूली पटनम में भी तीसरा कारखाना इस्तापित किया इसके बाद धीरे धीरे बिल्टी सर्स का वेपार परवान चड़ने लगा और साल 1632 में इस इंडिया कंपनी को गॉल कॉंडा किंगडम में वील राइट टू ट्रेड हासिल हो गया बिल्टेन के वेपार के शुरुआत के साथ ही भारत आने वाली दूसरी वेपारी कंपनी थी फ्रेंच इस्ट इंडिया कंपनी जिसने 1664 में वेपार के इरादे से भारत में अपने कदम जमाए दरसल इस कंपनी को मुख्य रूप से फ्रांस के राजा किंग लोईस ने डच और बीटीस कंपनी के साथ वेपारी प्रती दूंदीता करने के लिए इस्तापित किया था और वो ऐसा करने में सफल भी रहे भारत में वेपार के लिए यूरोपिय कंपनियों की जिसे बार्ड सी आ गई कंपनियों की तादात बढ़ने के साथ इन देसों के बीच उच इस्तर पर प्रती दूंदीता भीप शुरू हो गई अपना दबदबा कायम करने के लिए और भारत पर अपना अधिकार जमाने के लिए इन वेपारी कंपनियों के बीच भी कही युद लड़े गए जिन से आप बखुबी वाकिप है धीरे धीरे अंग्रेजों ने अपनी कूट नीती से दूसरी यूरोपी वेपारी कंपनियों को भारत से बाहर ख़देड़ना शुरू कर दिया और भारत के पूरवी और पच्छी मी तठीये चेतरों में कही वेपारीक संस्ताओं का विस्तार किया कलकता, बॉंबे और मदरास कुछ ऐसे नाम थे जहां अपना दबदबा बनाने के लिए ब्रिटीसर्स ने खास काम किया साथी साथ उन्होंने ब्रिटीश शंस्कृती को भी वहां पर विकवसित किया ब्रिटीसर्स मुख्य रूप से अपने वेपारीक संस्ताओं का विस्तार किया वेरेसम, नील, कपास, चाय और अफीम के वेपार में काफी दिल्चस्पी लेते थे इस बात को तो आप जानते ही हैं, आगे इनके खिलाब होने वाले विद्रो भी इनी प्रोडक्ट की खेती से संबंदित थे शुरुआती दोर में अंग्रेजों का भारत को अपना गुलाम बनाने का कोई एरादा नहीं था लेकिन वेपार करते वेए उन्हें इस बात का आभास हुआ कि सामाजिक, राजनितिक और आर्थिक रूप से भारत काफी अस्त वेस्त है लोगों में काफी भेदबाव आपसी मत्वेद है इनी कम्यों को देखते वे अंग्रेजों ने वेपार के साथ साथ भारत पर शासन करने का सपना दिखा और अपने सपने को साकार करने में सफल भी रहे तो ये थी अंग्रेजों और सभी यूरोपिय कंपनियों के भारत में आगमन की कहानी बास यहीं से शुरुआत हुई उस गुलामी की दास्तान की जिसने 200 सालों तक भारत के इतिहास को काला कर दिया ये कहानी फिर कभी किसी और वीडियो में आपको सुनाएंगे आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आप हिस्ट्री टेलिविजन पर सबस्क्राइब करके नहीं जुड़े हैं तो जरूर जुड़ जाइए वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका बात बात धन्यवाद